ओम नमस्षिवाई तंत्र की रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है तो अभी जो सावन चल रहे हैं ये ऐसा पर्व है जहांपर कि वशीकरण का जो कर्म है वो बड़ी आसानी से हो जाता है वशीकरण को जब हम करने बैठते हैं तो सबसे पहले हमें रितु काल देखना होता है जो वशीकरण है वो वसंत रितु में होता है और ये रितु आती है सुबह के पहले पहर में आप इसको कर सकते हो सुबह पांच बजे से लेकर ग्यारा बजे तक इस समय यदि कोई भी वशीकरण का प्रियोग किया जाए तो निश्चित हिस सफलता को प्राप्त होता है आज का जो उपाय है वो अति दुरलब है इसको यदि कोई स्त्री कर देती है तो जिंदगी भर जो पती है वो उसके वश में रहते है मैं देखता हूँ कि कई बार कोई तीसरी और अता कर ये प्रियोग कर जाते है और उसको उतारना बहुत मुश्किल हो जाता है तो ऐसा कोई ग्यारस्त्री करें इस से पहले आप अपने पती को कर दीजिए जिससे कि वो उम्र भर आपके साथ रहेंगे तो सिर्फ आपको इतना करना है कि एक भोजबात्र लेना है उसके पीछे अपने साथी का नाम और अपना नाम लिखना है और थोड़ा सा जो आपके पहले दिन का ब्लड होगा वो आपर लगा देना है इसके बाद इसका फलीता बनाकर पानी में बहा देना है जैसे ही ये आप पानी में बहाओगे आपका प्यार जो भी आपका बैफरेंड है या फिर जो भी आपका पती है वो व्याकुल हो जाएगा ये इतना दीपर होगा कि इसको सहने की शमता बड़े से बड़े पत्थर दिल में भी नहीं होगी एक बार ये उपाय जिस पर कर दिया और ये लग गया समझिये उम्र भर के लिए वो आपका गुलाम बना रहेगा अगर इसके बार में कोई भी दिक्कत आये या परेशनी आये तो मुझे कॉल कीजेगा 999-284-1625 धन्यवाद